नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। आज हम आपको बता रहे हैं NEET MBBS की Deemed University के fees बारे में। Deemed University की 2023 की fees अपडेट ही चुकी है। आइए जानते हैं किस यूनिवर्सिटी की कितनी fees रहेगी। आपके नीट के स्कोर पर अब पके बजट में क्या ऑप्शन आप ले सकते हैं। कम नीट के स्कोर पर आपको Deemed University मिल सकती है, लेकिन fees का बजट ज़्यादा होना चाहिए। जितना ज़्यादा स्कोर होगा उतना कम बजट का यूनिवर्सिटी आपको मिल सकता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी भी आप सनी पर ले सकें। तो आइए जानते हैं क्या है Deemed University का fees.
यहाँ देख लेते हैं कि कौन सी डीम्ड में कितने मार्क्स पर, कितने बजट पर हमें कॉलेज मिल सकती है इस बार के लिए। तो मैं जो आपको यहाँ Cutoff बताऊंगा, ये लास्ट Cutoff बताऊंगा। लास्ट Cutoff का मतलब होता है कि किसी किसी Deemed University में फर्स्ट राउंड में Cutoff ज्यादा होती है, सेकंड राउंड में कम होती है, मॉपअप राउंड में Cutoff ज्यादा होती है, लेकिन किसी Deemed University में फर्स्ट राउंड में Cutoff कम रहती है, सेकंड में Cutoff ज्यादा चली जाती है, मॉपअप में भी ज्यादा चली जाती है। तो मैं आपको यहाँ पर ये लास्ट Cutoff बताऊंगा, तीनों राउंड्स का एवरेज। फर्स्ट राउंड में ज्यादा जा सकती है तो सेकंड राउंड में कम जाएगी, तो लास्ट Cutoff क्या रहेगी उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे केएमसी मणिपाल की, जो अच्छी यूनिवर्सिटी है, अच्छी कॉलेज है। इंडिया में आज की डेट में 50 Deemed University हैं और 50 Deemed University में जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स कम हैं वो admission ले सकते हैं, क्योंकि इसमें डोमिसाइल फ्री होता है। किसी भी स्टेट का कोई भी कैंडिडेट admission ले सकता है। यहाँ Deemed University प्राइवेट कॉलेजें ही होती हैं, लेकिन इनकी खुद की यूनिवर्सिटी होती है, इनके अंडर मेडिकल कॉलेज होती हैं। तो Deemed University खुद की यूनिवर्सिटी होने से इनके रूल रेगुलेशन खुद के चलते हैं इसमें। तो इसमें Deemed University की जो काउंसलिंग करवाई जाती है वो एमसीसी द्वारा काउंसलिंग करवाई जाती है। एमसीसी द्वारा बाकी सारे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट की काउंसलिंग करवाई जाती है, लेकिन Deemed University जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है, Deemed University भी, उनकी काउंसलिंग भी एमसीसी द्वारा करवाई जाती है और इनकी 100% सीट्स के लिए करवाई जाती है। और ये जो काउंसलिंग है तीन राउंड की काउंसलिंग होती है एमसीसी द्वारा, first round, second round, mop up round और स्टे वैकेंसी राउंड एमसीसी द्वारा, सॉरी डीम्ड द्वारा खुद के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है इसमें। तो अगर आप डीम्ड में admission लेना चाहते हैं तो एमसीसी के पोर्टल पर आपको अप्लाई करना होगा। 100% सीट के लिए ये काउंसलिंग होती है। इसमें एनआरआई सीट भी होती है और डोमिसाइल फ्री होता है। डोमिसाइल का मतलब कोई भी स्टेट का कैंडिडेट इनमें admission ले सकता है। तो सबसे पहले हम केएमसी मणिपाल की बात करें, कर्नाटका में ये सिचुएटेड है, आप सब जानते हैं। इसका नाम है केएमसी मणिपाल का। इसकी जो fees है वो इस साल कोई बढ़ोतरी नहीं है, इस साल के लिए इसकी fees डिक्लेयर हो चुकी है। सत्रह लाख सत्तर हजार fees है इसकी पर ईयर की, और फोर इयर्स के लिए इसकी fees लगती है।
इसकी जो लास्ट Cutoff है 560 रह सकती है। फर्स्ट राउंड में हो सकता है ज्यादा Cutoff हो, लेकिन सेकंड राउंड या मॉपअप राउंड तक जो भी है इसकी लास्ट Cutoff 560 मार्क्स तक रह सकती है। इसके बाद हमदर्द की बात करें, हमदर्द दिल्ली में सिचुएटेड है और इसकी पहले जो fees थी वो 14 लाख थी, अभी इसकी fees 16 लाख पर ईयर हो गई है। ये जो 14 इयर्स पहले 5 साल की fees ली जाती थी, लेकिन जो अभी 16 इयर्स सॉरी 16 लाख है वो फोर एंड हाफ इयर्स की यानी साढ़े चार साल की fees ली जाती है हमदर्द की। अभी ये ली जाएगी, पहले 5 साल की ली जाती थी, अभी ये साढ़े चार साल की fees ली जाएगी 16 लाख पर ईयर के हिसाब से। ये जो मैं आपको बता रहा हूं ये सिर्फ ट्यूशन fees ही है, हॉस्टल व अदर एक्सपेंस कॉलेज वाइज डिपेंड करते हैं, ये 1 से 2 लाख एक्स्ट्रा होते हैं वो। तो 565 मार्क्स पर ये मिल सकती है, लास्ट Cutoff इसकी रह सकती है 565। फर्स्ट राउंड में थोड़ी Cutoff ज्यादा जा सकती है, लेकिन आपको 565 तक ये कॉलेज मिल सकता है आगे वाले राउंड्स में। अब बात करें हम हमदर्द का जो माइनॉरिटी कोटा है, मुस्लिम माइनॉरिटी की Cutoff जा सकती है 470। हालांकि इसकी fees दोनों कोटा के लिए, जो ओपन कोटा होता है उसके लिए और माइनॉरिटी कोटा होता है उसके लिए सेम रहती है, fees में कोई अंतर नहीं है। सिम्बायोसिस ओनली गर्ल्स कैंडिडेट का कॉलेज है, महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। इसकी fees 10 लाख पर ईयर है और 10% का इसमें इंक्रीमेंट है। 545, 547 मार्क्स पर या 545 मार्क्स पर ये Cutoff जा सकती है, लास्ट Cutoff हो सकता है फर्स्ट राउंड की Cutoff थोड़ी ज्यादा हो। केएमसी Mangalore, केएमसी Mangalore की सेम fees है, जो मणिपाल की fees थी वही fees है, थोड़ा सा हॉस्टल fees में अंतर है दोनों में। 540 मार्क्स पर केएमसी Mangalore का कॉलेज मिल सकता है आपको। केएमसी मणिपाल के बाद मणिपाल टाटा, यह भी केएमसी मणिपाल का ही टाटा के साथ में इसमें कोलैबोरेशन है, तो ये झारखंड में स्थित है, जमशेदपुर में। सोलह लाख उन्नीस हजार fees, वही पुरानी fees है इसकी। 470 पर ये कॉलेज मिल सकता है, नया कॉलेज है इसलिए इसकी Cutoff थोड़ी डाउन जाती है। इसके बाद में लोनी की बात करें महाराष्ट्र की, सत्रह लाख पचास हजार इसकी fees इंक्रीज हो गई है, 460 पर ये कॉलेज मिल सकता है आपको। इसके बाद में हुबली का जो नया कॉलेज है कर्नाटका का, जेएलएन की ब्रांच है वो, आ, पहले जो fees थी इसकी फोर्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड थी, अभी सिक्सटीन लाख थर्टी फाइव थाउजेंड हो गई है, इसकी fees इंक्रीज हो गई है। 445 पर लास्ट Cutoff रह सकती है इसकी। केएस हेगड़े कर्नाटका का seventeen lakh fifty six thousand fees हो गई है, 425 पर ये कॉलेज मिल सकता है। जेएसएस मैसूर, ये nineteen lakh eighty six thousand four hundred इसकी fees हो चुकी है। 430 मार्क्स पर ये मिल सकता है College. जेएलएन बेलागवी कर्नाटका का College है, सेम fees अठारह लाख पच्चीस हजार डिक्लेयर हो चुकी है इस साल के लिए। तो ये fees है जेएलएन बेलागवी की। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट में अमृता कोची की। इसका फरीदाबाद में भी कैंपस इसी साल से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि फरीदाबाद में भी ये College ओपन हो चुका है और इसी साल से रन हो गया है। इसकी फरीदाबाद के लिए भी ट्यूशन fees सेम है, 19 लाख पर ईयर है, फाइव साल फाइव इयर्स के लिए ये fees ली जाती है और 400 तक इसकी Cutoff रह सकती है। फरीदाबाद की Cutoff मैं आगे आपको बता देता हूँ लास्ट में। एमजीएम Navi Mumbai की fees अभी डिक्लेयर नहीं हुई है, ये 2022 की fees ही यहाँ पर शो हो रही है, 20 लाख रुपए थी 2022 में इसकी fees. 395 लास्ट Cutoff रह सकती है। ये लास्ट राउंड की Cutoff नहीं है, ये लास्ट Cutoff है, किसी भी राउंड में Cutoff रह सकती है, इतनी Cutoff रहेगी last cut off. SDU Kolar Karnataka का College है, 17 लाख सिक्सटी थाउजेंड fees अभी डिक्लेयर नहीं हुई है नई, ये पुरानी fees है, 365 मार्क्स पर ये मिल सकता है आपको। येनोफोया कर्नाटका का College है, इसकी हॉस्टल और मेस सब कुछ मिला करके, यानी कि सारा सब कुछ मिला के आपको 22 लाख पड़ेगा इसमें। हॉस्टल, अदर fees, मेस सब कुछ आ गया, 380 पर मिल सकता है, 380 से थोड़ा डाउन भी जा सकता है। मुस्लिम माइनॉरिटी की जो fees है, fees सेम है, ये भी 370 पर ये क्लोज हो सकता है, इसमें वैसे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन fees को देखते हुए इस बार ये भी Cutoff डाउन जा सकती है लास्ट Cutoff. एमजीएम औरंगाबाद की भी fees अभी पुरानी fees ही है, शो नहीं हुई है नई fees, 375 मार्क्स पर ये College मिल सकता है। कलिंगा अठारह लाख पचास हजार fees है, plus seventy five thousand extra other charges, ये पिछले साल की fees ही है, 352 पर मिल सकता है ये। बीएलडी बीजापुर की बात करें कर्नाटका की, तो 18 लाख अभी fees इस साल की डिक्लेयर हुई नहीं है, 325 पर मिल सकता है। श्री रामचंद्रा चेन्नई का बेस्ट इंस्टीट्यूट है, लेकिन fees काफी ज्यादा है, 5 साल तक fees लगती है, 25 लाख रुपए, 360 पर ये मिल सकता है college. S B S S B K S Jain minority का गुजरात का College है, वडोदरा का, 18 लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड fees है इसकी, 320 पे मिल सकता है ये। जैन माइनॉरिटी में भी fees सेम है, ये 165 यानी काफी डाउन जाती है जैन माइनॉरिटी की। Mullana हरियाणा का Deemed University है, 17 लाख विथ 10% इंक्रीमेंट के साथ में 340 मार्क्स पर ये College मिल सकता है आपको। नेक्स्ट College की बात करें, श्री सिद्धार्था टमकूर कर्नाटका का College है, इसके दो ब्रांच हैं, एक टमकूर में है और एक है टी बेगूर में। तो इसकी fees 18 लाख फोर्टी सिक्स थाउजेंड है और ये जो लास्ट Cutoff इसकी रह सकती है वो 325 Cutoff रह सकती है।
Last cut off. Bharati Vidyapeeth Pune की बात करें तो तेईस लाख सैंतालीस हजार थ्री फोर्टी रह सकती है। आईएमएस भुवनेश्वर अच्छा इंस्टीट्यूट है, उन्नीस लाख साठ हजार fees काफी ज्यादा है, लेकिन इंस्टीट्यूट टॉप का है ये। 335 Cutoff रह सकती है, fees के कारण इतनी कम Cutoff रहती है, अदरवाइज ये कॉलेज काफी हाई रैंक पर जा सकता है। डीआरडीवाई पाटिल कोल्हापुर महाराष्ट्र का है, ट्वेंटी लाख सिक्सटी थाउजेंड fees है, थ्री ट्वेंटी पर जा सकता है ये। टी बेगूर की सैम टमकूर की fees है, टू टू नाइन्टी पर ये Cutoff जा सकती है। राजा राजेश्वरी बेंगलुरु की ट्वेंटी थ्री लाख है, टू सेवेंटी फाइव पर मिल सकता है। बीवीडी सांगली टू फोर्टी पर मिल सकता है, ट्वेंटी टू लाख इसकी fees है। जेएलएन वर्धा, इसके दो कॉलेज हैं दत्ता मेघे के, वर्धा में है, पुणे में है। ये जो वर्धा में है twenty lakh seventy five thousand fees रहेगी, two thirty five marks cut off रह सकती है। इन सब की fees अभी डिसाइड हुई नहीं है, इसमें ओल्ड fees ही है अभी। जैसे ही इसकी fees डिक्लेयर हो जाएगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। कृष्णा कार्ड की बात करते हैं, बाईस लाख पचास हजार इसकी fees है और दो सौ पैंतीस मार्क्स पर मिल सकता है। डीआरडीवाई पाटिल पुणे का पच्चीस लाख fees है और पांच परसेंट इंक्रीमेंट है पर ईयर का, 225 मार्क्स पर ये कॉलेज मिल सकता है। Cutoff इसकी काफी ज्यादा है, मैंने ये लास्ट Cutoff बताई है। इसके बाद जो स्लेम का कॉलेज है तमिलनाडु का, ट्वेंटी लाख fees है, 145 पर मिल सकता है। पुडुचेरी का कॉलेज है, नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड fees है, 140 पर। श्री बालाजी चेन्नई का पच्चीस लाख एक सौ पच्चीस मार्क्स पर। मीनाक्षी कंचीपुरम का है बाईस लाख पचास हजार एक सौ बीस मार्क्स पर मिल सकता है। एसीएस चेन्नई का ट्वेंटी थ्री लाख fees है, 125 मार्क्स पर मिल सकता है। ये सारे जो 20 से लेकर 25 तक की fees के तमिलनाडु के सारे कॉलेज हैं। पुडुचेरी का 115 पर मिल सकता है 22 लाख की fees पर। आ, इसमें भारत चेन्नई का है 23 लाख fees है, 110 नंबर पर मिल सकता है। वीआईएल त्रिवेलूर ये बीस लाख पंद्रह हजार, इसकी fees अभी 21 लाख हो गई है पांच साल के लिए, 115 मार्क्स पर मिल सकता है। श्री सत्य साई चेन्नई जो इसकी ब्रांच है, इसमें पुडुचेरी में भी ब्रांच है, वो 22 लाख इसकी fees है, 110 मार्क्स पर मिल सकता है। अमृता जो फरीदाबाद का है 380 मार्क्स पर मिल सकता है, क्योंकि काफ़ी रेपुटेटेड इंस्टीट्यूट है और 19 लाख पर ईयर इसकी fees है, फाइव इयर्स के लिए fees ली जाती है। लेकिन ये इस तरफ से दिल्ली के पास होने से स्टूडेंट इसको काफ़ी लाइक करेंगे और मैं सोचता हूं कि इसकी जो लास्ट Cutoff रहेगी वो 380 के नियर बाई Cutoff रहने की पॉसिबिलिटी है। तो ये सारी डीम्ड के बारे में जानकारी थी, कितनी fees है इनकी और कितने मार्क्स पर ये मिल सकते हैं कॉलेज।